हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप 50 क्वेश्चन में आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का सत्रहवां पार्ट है दोस्तों, इससे पहले भी 16 पार्ट बनाए जा चुके हैं दोस्तों, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं दोस्तों। और सभी क्वेश्चन आपको रट लेना है दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को, क्योंकि आने वाले सभी एग्जामों के लिए क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर एग्जामों के अंदर ये काफ़ी बार रिपीट हो चुके हैं दोस्तों। तो दोस्तों अभी तक study read out चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा लीजिए। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। क्वेश्चन है, वरुण गांव नागौर प्रसिद्ध है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बकरी नस्ल के लिए प्रसिद्ध है वरुण गांव नागौर। नेक्स्ट है, सागवान रोपण हेतु से उपयुक्त जिले हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बांसवाड़ा और उदयपुर जिला उपयुक्त जिले हैं सागवान वृक्ष रोपण के लिए। नेक्स्ट है, शेखावाटी भूभाग में कुओं को स्थानीय नाम है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जोहड़ कहते हैं कुओं को स्थानीय भाषा में। नेक्स्ट है, ढोला मारू मूमल दे नाल दे उजली जेठवा चित्रशैली किस शैली की निजी विशेषता है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जोधपुर शैली की निजी विशेषता है ढोला मारू, मूमल दे निहाल दे और उजली जेठवा चित्र। नेक्स्ट है, डूंगरपुर डूंगरपुर बांसवाड़ा व आसपास के क्षेत्र में बोली जाने वाली बोली है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बागड़ी बोली जाती है डूंगरपुर, बांसवाड़ा और आसपास के क्षेत्र में। नेक्स्ट है, विग्रहराज चतुर्थ द्वारा लिखित नाटक है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, हरिकेली नाटक है, जो कि विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा लिखित है। नेक्स्ट है, नर्मदा व ताप्ती नदियों के बीच स्थित पर्वत है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सतपुड़ा पर्वत स्थित है नर्मदा और ताप्ती नदियों के मध्य में। नेक्स्ट है, निम्न में से असुमेलित युग्म है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बडली माता का मंदिर नारलाई जोधपुर में स्थित है, ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है। इसके अलावा ऑप्शन नंबर ए है जमुवाई माता का मंदिर जमुआ रामगढ़ जयपुर में है, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर बी है नकटी माता का मंदिर भवानीपुरा जयपुर में स्थित है, तो ये भी सही है। ऑप्शन नंबर सी है दधी माता का मंदिर मांगलोद नागौर में स्थित है, तो ये ऑप्शन भी सही है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल गलत है, बडली माता का मंदिर नारलाई जोधपुर में है। क्वेश्चन है, सीरावन किसे कहते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कृषकों का सुबह का जो भोजन होता है उसे हम सीरावन कहते हैं। नेक्स्ट है, बीसलदेव रासो ने अजमेर के चौहान शासक बीसलदेव व उनकी रानी राजमती की प्रेम गाथा का वर्णन है, इसके रचनाकार है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी नरपति नाला है बीसलदेव रासो ग्रंथ के रचयिता और इसमें अजमेर के चौहान शासक बीसलदेव और उनकी पत्नी राजमती की प्रेम गाथा है। नेक्स्ट है, निम्न में से असुमेलित युग्म है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी मदन शाही सिक्के कोटा रियासत में प्रचलित थे, ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है। इसके अलावा गजशाही सिक्के बीकानेर में प्रचलित थे, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर सी है सलीमा शाही सिक्के बांसवाड़ा में प्रचलित थे, तो ये भी सही है। ऑप्शन नंबर डी है तमचा शाही सिक्के धौलपुर में प्रचलित थे, तो ये ऑप्शन भी सही है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है मदन शाही सिक्के कोटा रियासत में प्रचलित थे, ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट है, जेंटलमैन्स एग्रीमेंट किन के मध्य हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी मिर्जा इस्माइल एवं हीरालाल शास्त्री के मध्य हुआ था जेंटलमैन्स एग्रीमेंट। नेक्स्ट है, भरतहरी का मेला किस जिले में आयोजित होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अलवर जिले में आयोजित होता है भरतहरी का मेला। नेक्स्ट है, राजस्थान की किस जनजाति में मोर बांदिया नामक विवाह का प्रकार पाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी गरासिया जनजाति में पाया जाता है मोर बंदिया नामक विवाह का प्रकार। नेक्स्ट है, साहित्यिक मारवाड़ी कही जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी डिंगल भाषा को कहते हैं साहित्यिक मारवाड़ी। नेक्स्ट है, मारवाड़ जोधपुर का प्रथम शासक जिसने मुगल अधीनता स्वीकार कर अपनी पुत्री का विवाह सलीम जहांगीर से किया था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मोटा राजा राव उदय सिंह ने किया था मुगलों की अधीनता स्वीकार करके अपनी पुत्री का विवाह सलीम के साथ में। नेक्स्ट है, गलताजी के बाद रामानंद संप्रदाय की दूसरी महत्वपूर्ण पीठ कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी रेवास में स्थित है दूसरी पीठ रामानंद संप्रदाय की। नेक्स्ट है, संगम योजना का संबंध है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए विकलांगों से संबंधित योजना है संगम योजना। नेक्स्ट है, मंडरायल के किले को ग्वालियर की कुंजी कहा जाता है, यह किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यह सवाई माधोपुर जिले में स्थित है मंडरायल का किला। नेक्स्ट है, थेवा कला में कांच और सोने की जुगलबंदी देखते ही बनती है। कांच की जमीन पर सोने का काम करने वाले सुनारे को कई पुरस्कार भी मिल चुके हैं। इस कला में कांच का रंग अधिकतर होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कांच का रंग अधिकतर हरे रंग का होता है थेवा कला में। नेक्स्ट है, राजस्थान का यह स्थान दिल्ली और मुंबई के ठीक बीच होने से यहाँ एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने अपना केंद्र बना रखा है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रतापगढ़ में अपना केंद्र बना रखा है। इस जाति के लोग खुद को हिंदू कहते हैं, परंतु किसी व्यक्ति के मरने पर उसके शव को जलाने के बजाय गाड़ते हैं। यही नहीं, मृतक के मुंह में गंगा जल की जगह शराब की बूंदें भी डालते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कंजर जनजाति के लोग ऐसा करते हैं। नेक्स्ट है, सटका शरीर के किस अंग का आभूषण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कमर का आभूषण है सटका। नेक्स्ट है, भारतीय संसद में राजस्थान से कुल कितने सांसद है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कुल मिलाकर 35 सांसद है संसद में। नेक्स्ट है, क्वेश्चन है, राजस्थान की कौन सी जनजाति बंदर के मांस का प्रयोग करती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कथोड़ी जनजाति करती है बंदर के मांस का प्रयोग। नेक्स्ट है, गिर नस्ल किसकी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गाय की नस्ल है गिर नस्ल। नेक्स्ट है, अलवर के बाला किले में किस मुगल बादशाह ने एक रात गुजारी थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बाबर ने एक रात गुजारी थी अलवर के बाला किले में। क्वेश्चन है, मीरा ने अपना अंतिम समय किस स्थान पर बिताया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, द्वारिका में बिताया था मीराबाई ने अपना अंतिम समय। नेक्स्ट है, हिजरी सन का पहला महीना तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मुहर्रम है हिजरी संवत का पहला महीना। नेक्स्ट है, मारवाड़ी भाषा की प्रथम व्याकरण किसने लिखी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सीताराम लालस ने लिखी थी मारवाड़ी भाषा की प्रथम व्याकरण। नेक्स्ट है, राजस्थान के सर्वाधिक निकट सागरीय भाग है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कच्छ की खाड़ी है सागरीय भाग जो कि राजस्थान के सर्वाधिक निकट स्थित है। नेक्स्ट है, राजस्थान के पूर्ण एकीकरण के समय एक नवंबर 1956 को राजस्थान में कुल कितने जिले थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी कुल मिलाकर 26 जिले थे राजस्थान के एकीकरण के समय। नेक्स्ट है, भारतीय प्राचीन लिपि माला के लेखक का नाम है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number B Gauri Shankar Hirachand Ojha है प्राचीन लिपि माला के लेखक का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से असुमेलित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी कजली तीज का त्यौहार अक्टूबर में मनाया जाता है, ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है। इसके अलावा ऊंट महोत्सव जनवरी में मनाया जाता है, बिल्कुल सही है। शरद महोत्सव दिसंबर में मनाया जाता है, बिल्कुल सही है। एडवेंचर स्पोर्ट्स फरवरी में मनाया जाता है, तो ये भी सही है। नेक्स्ट है, राजस्थान का वह प्रसिद्ध लोकगीत जिसमें राजस्थानी स्त्री की पतिव्रता धर्म पर अटल रहना बताया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी पनिहारी गीत में बताया गया है। क्वेश्चन है, निम्न में से सुंडा पर्वत स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी जालोर में स्थित है सुंडा पर्वत। नेक्स्ट है, निम्न में से मालखेत की पहाड़ियां किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सीकर जिले में स्थित है मालखेत की पहाड़ियां। नेक्स्ट है, थार का मरुस्थल का क्षेत्रफल कितना है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी दो लाख तैंतीस हजार सौ वर्ग किलोमीटर है थार के मरुस्थल का क्षेत्रफल। नेक्स्ट है, निम्न में से मरुधर के नाम से राजस्थान का कौन सा संभाग प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जोधपुर संभाग प्रसिद्ध है मरुधर के नाम से। नेक्स्ट है, निम्न में से रेगिस्तान का सबसे संपन्न जिला कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए श्रीगंगानगर जिला है रेगिस्तान का सबसे संपन्न जिला।
नेक्स्ट है, राजस्थान में स्थित मरुस्थल को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसे थार के मरुस्थल के नाम से जाना जाता है, राजस्थान के मरुस्थल को। नेक्स्ट है, पश्चिमी रेगिस्तान व खारे पानी की झीलें किसके अवशेष है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये टेथिस सागर के अवशेष है, पश्चिमी रेगिस्तान और खारे पानी की झीलें। नेक्स्ट है, राजस्थान में रेगिस्तान कितने प्रतिशत भूभाग पर है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, छियासठ पॉइंट एक एक परसेंट भाग पर रेगिस्तान फैला हुआ है राजस्थान में। नेक्स्ट है, मेसा का पठार राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है मेसा का पठार। नेक्स्ट है, निम्न में से अर्धचंद्राकार बालू का स्तूप कहाँ बनते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी में, मतलब पश्चिमी रेगिस्तान में, शुष्क मरुस्थल में, उत्तरी रेगिस्तान में, तो इन तीनों जगह बनते हैं अर्धचंद्राकार बालू के स्तूप। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य का कौन सा भौतिक प्रदेश टेथिस सागर का अवशेष है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पश्चिमी मरु प्रदेश है टेथिस सागर का अवशेष। नेक्स्ट है, पश्चिमी राजस्थान को अरावली पर्वतमाला से पृथक करने वाली समवर्षा रेखा है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पचास सेमी की समवर्षा रेखा है जो कि पश्चिमी राजस्थान को अरावली पर्वतमाला से पृथक करती है। नेक्स्ट है, पवन की दिशा में समकोण पर बनने वाले बालू का स्तूप को कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इन्हें अनुप्रस्थ बालू का स्तूप कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से आंतरिक जल प्रवाह का उत्तम उदाहरण है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सांबर है आंतरिक जल प्रवाह का उत्तम उदाहरण। नेक्स्ट है, राजस्थान में बरखान अर्धचंद्राकार बालू का स्तूप पाए जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी में, मतलब भालेरी, मेढा नदी की घाटी, सूरतगढ़, इन तीनों स्थानों पर पाए जाते हैं बरखान या अर्धचंद्राकार बालू के स्तूप।